Welcome to Total Taste Niskiskitchen. चलिए आज बनाते हैं गुड़ का मीठा चीला। गुड़ का मीठा चीला बनाने के लिए हमने ये एक कप गुड़ का पाउडर ले लिया है और अब हम इसको एक पैन में डालेंगे और यही कप नापकर हम इसमें आधा पानी का डालेंगे। ये देखिए हमने इसमें पानी डाल दिया है और अब हम इसको ऐसे चलाते हुए पूरा अच्छी तरह घोल देंगे ताकि हमारे जो गुड़ की डलियाँ हैं वो ना रहे। और अब हमने वही कप नाप कर वन एंड हाफ आटे का ले लिया है और ये देखिए हमने इसमें आटा डाल दिया है और अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। आपने इसको इस तरह से मिक्स करना है ताकि जो आपका बैटर है उसमें कोई गांठें ना रहें। अगर गांठें रहेंगी तो आपका चीला अच्छा बनकर तैयार नहीं होगा। और अब हम इसमें धीरे-धीरे करके पानी ऐड करेंगे और पानी ऐड करके इसको चलाते हुए इसका एक सॉफ्ट सा पेस्ट तैयार कर देंगे। और ये देखिए हमारा जो पेस्ट है वो धीरे-धीरे सॉफ्ट हो रहा है। और अब हमने इसमें आधा छोटा चम्मच बड़ी इलायची का पाउडर डाल दिया है और अब हमने इसमें इसको चला लेंगे। इसको चला के हमने इसमें आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डाल दिया और अब हम इसमें दो छोटे चम्मच घी डालेंगे। घी डालने से हमारा जो चीला है वो बहुत ही फ्लफी और सॉफ्ट बनकर तैयार होगा और तवे से चिपकेगा नहीं। नहीं तो जो हमारा meetha cheela होता है वो ज़्यादातर तवे से चिपक जाता है। और अब हमने चीले के ऊपर डालने के लिए कुछ किशमिश, कसा हुआ बुरादा और कटा हुआ नारियल ले लिया है। अब हमने गैस पर अपना तवा रख दिया और उसको घी से ग्रीस कर दिया है। जब हमारा तवा गर्म हो गया तब हमने उसमें एक टेबल स्पून अपना बैटर डाल देंगे और उसको उसी स्पून की हेल्प से राउंड शेप देते हुए फैला देंगे। ये देखिए हमने इसको राउंड शेप देकर कितनी अच्छी तरह फैला दिया है। ये बहुत इजी तरीके से फैल जाता है। और अब हमने ऊपर से उसमें कसा हुआ नारियल का बुरादा, कुछ कटे हुए नारियल के पीसेस और चार से पाँच किशमिश डाल दी है। ये देखिए ये कितनी अच्छी तरह इसमें चिपक गई है। और अब हम इसमें ऊपर से एक दो ड्रॉप घी की डाल देंगे और ये देखिए अब हम इसको पलट देंगे। और ये देखो ये कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन सिककर तैयार हुआ है। meetha cheela खाने में बहुत tasty लगता है। और अब हम इसको ऊपर से थोड़ा घी से ग्रीस कर देंगे और दूसरी तरफ से पलट कर भी इसको ग्रीस कर देंगे। ये देखिए ये दोनों तरफ से ही गोल्डन ब्राउन सिककर तैयार हो गया है और कितना इजी तरीके से तवे से भी उतर गया है और बिल्कुल भी नहीं चिपका है। ये देखिए हमारा चीला बन गया। अब हमने इसको एक प्लेट में निकाल दिया और मलाई के साथ सर्व कर दिया है। अगर आपको यह चीला पसंद आया है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबा दें।